एक बोतल के साथ एक बोतल फ्री कर दी इन्होंने। सांसद की टिकट के लेकर बस की टिकट तक ये घोटाला करते हैं। सबूतों को नष्ट किया मनीष सिसोदिया ने। इन्होंने जिस फोन से एक बार बात कर ली उस फोन को उसी टाइम तोड़ा गया है। इन चोरों को जो ना इनका बहिष्कार करना चाहिए और इनको सामाजिक इनका इनको दुत्कारना चाहिए। बाकी और भी जाएंगे जल्दी, arvindkejriwal भी अंदर जाने वाले हैं और दो तीन आदमी और जाने वाले हैं इनके। तुम तो महात्मा गांधी जी को नोटों से भी कह रहे थे कि इनको नोट से भी हटा दो, बापू गांधी को। संजय सिंह कौन से दूध के धोए हैं? पंजाब में पिटते पिटते बचे, भागे हैं उधर, गोवा में भागे हैं।
दोस्तों नमस्कार, मैं विकास, आप देख रहे हैं justice tv India। और दिल्ली के जो उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया हैं वो गिरफ्तार हो चुके हैं और ऐसे में कमांडो सुरेंद्र सिंह मेरे साथ मौजूद हैं। आपको बता दें कमांडो सुरेंद्र सिंह आम आदमी पार्टी में थे और छब्बीस ग्यारह हमले के जाबाज सिपाही थे। उस हमले में इन्होंने अपने कानों की सुनने की क्षमता जो है वो खो दी थी और उसके बाद ये आम आदमी पार्टी में आए और आम आदमी पार्टी के स्टार भी रहे हैं। अ, मनीष सिसोदिया हों चाहे arvindkejriwal हों, अपनी तमाम रैलियों में यही कहते थे कि हमारे पास कमांडो है और ये कमांडो ऐसा कमांडो है जो विरोधियों को नस्ताबूद कर देता है और ये करके भी दिखाया इन्होंने। दो बार वहाँ से विधायक रहे ये और उसके बाद समस्याएं हुई कि जिससे कि आम आदमी पार्टी इन्होंने छोड़ी। खैर अभी मामला ये है मनीष सिसोदिया गिरफ्तार हो चुके हैं और सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जो जमानत की याचिका थी उसको भी खारिज कर दिया गया है। तो ऐसे में कमांडो सुरेंद्र सिंह क्या कहेंगे सर, दिल्ली को भ्रष्टाचार मुक्त बनाने आई थी आम आदमी पार्टी और अब खुद ही भ्रष्टाचार के आरोप में मनीष सिसोदिया जेल में हैं, चार दिन की पाँच दिन की रिमांड पे हैं वो, क्या कहना चाहेंगे?
इस देश में भ्रष्टाचार के खिलाफ जो एक मुहिम चली अन्ना हजारे जी के नेतृत्व में, उस मुहिम का ये नाजायज फायदा उठाते हुए कायर केजरीवाल और ये मनीष सिसोदिया जो देशभक्ति की बात करते हैं, दूर दूर तक इनके नज़दीक देशभक्ति नहीं है। ये फर्जी देशभक्तों का टोला जिस तरीके से दिल्ली की जनता को, दिल्ली के युवाओं को इन्होंने बर्बाद करने के लिए जो दारू के लिए जी घर घर दारू पहुंचाने का इन्होंने जो काम किया, इन्होंने ना कोई मंदिर छोड़ा, ना मस्जिद छोड़ा, ना गुरुद्वारा छोड़ा, ना स्कूल छोड़ा, ना कॉलेज छोड़ा। एक एक जगह उनके गेट के साथ साथ लगा लगा के इन्होंने दारू के ठेके, कोई कॉलोनी नहीं छोड़ी। और जब सत्ता के अंदर हम आए थे तो हमने ये बोल के आए थे कि दिल्ली के अंदर जहाँ भी कोई नाजायज ठेका अगर खुला है दारू का और वहाँ मोहल्ले के लोग अगर आके या महिलाएं आके अगर शिकायत करेंगी तो उस ठेके को उसी टाइम बंद कर दिया जाएगा। और इन्होंने दिल्ली के अंदर हजारों ठेके खोलने का काम किया। और जो सरकारी ठेके थे, जो गवर्नमेंट के ठेके थे, मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को, दारू माफियाओं के साथ मिलके सरकारी ठेकों को बंद किया और अपने दोस्तों को और उन भ्रष्टाचार में मिले हुए माफियाओं को दारू के ठेके देने का काम करा। इन्होंने पूरी दिल्ली के अंदर जो है ना तीस जोनों में दिल्ली को बांटा और एक जोन के अंदर सत्ताईस ठेके मिलेंगे, इस तरीके से जो है ना एक माहौल बनाया। और वो आदमी जिसके पास दो सौ करोड़ रुपए होगा वो ठेके ले सकता है। छोटे व्यापारी, छोटा आदमी या कोई उसमें शामिल नहीं हो, और उसमें हजारों करोड़ रुपए की इन्होंने घूस ली। और जिस तरीके से इन्होंने जो सरकार के पास 12% जो बेनिफिट सरकार के खाते में आता था, 100 रुपये के ऊपर 12 रुपये जो है ना सरकार के पास जाते थे, वो 12 रुपये अपने दोस्तों की जेब में डालने का काम किया। और जो डीलर को 1.5 रुपया मिलता था 100 रुपये के ऊपर, वो सरकार की तरफ किया। इस करके इन्होंने सरकार को ढाई हजार करोड़ रुपए का जो है ना नुकसान किया, जो अपने दोस्तों को डायरेक्ट फायदा किया। जो इनके दोस्तों के पास जो पहले जो पैसा जाता था, वो पैसा करीब जो ना 300 करोड़ रुपए एक साल के अंदर जो ना डीलर के पास जाता था, प्राइवेट वेंडर के पास पैसा जाता था। अब उल्टा हुआ, अब 300 करोड़ इनके पास आया और जो ढाई हजार करोड़ रुपए इनके पास आना था, वो ढाई हजार करोड़ रुपए उनकी जेब में डाल दिया। इन्होंने जो पैसा आया हुआ था, सिक्योरिटी मनी जमा थी, वो मनीष सिसोदिया ने अपने बाप की वो समझ के और उसको वापस कर दिया बगैर कैबिनेट की मीटिंग के। 144 करोड़ रुपए का इस तरीके से इन्होंने नुकसान किया। दूसरा, कितनी बार जो है ना, कितने धरने हुए, कितने प्रदर्शन हुए, क्या जरूरत पड़ी थी इनको दिल्ली के युवाओं को बर्बाद करने की? क्योंकि ये देशद्रोही आदमी है और ये दे-, देश के दुश्मनों के साथ और खालिस्तानियों के साथ मिले हुए लोग हैं, जो इस देश के युवाओं को, दिल्ली के युवाओं को शराब के नशे में डबोना चाहते थे। इन्होंने क्या खेल किया?
लेकिन के, केजरीवाल तो कह रहे हैं हम लोग त्याग कर रहे हैं, Bjp है और जो तमाम पार्टियां वो हमें फंसाना चाह रही हैं।
इस देश में केजरीवाल से गद्दार, देशद्रोही और भ्रष्टाचारी कोई आदमी नहीं है और झूठा आदमी कोई नहीं है। इनके तो देशद्रोह के मुकदमे लगने चाहिए इनके ऊपर। और मैं ये कहना चाहूंगा, इनके, इनके कहाँ देशभक्ति है? इनके दादा परदादा और इनकी 5 पीढ़ी तक अगर कहीं देशभक्ति दूर दूर तक हो तो मैं टीवी के माध्यम से आपके चैलेंज से चैलेंज करता हूं कि आए मुझे बताए कि हम यहाँ पर देशद्रोही। ये तो गद्दार हैं। इन लोगों ने जिस तरीके से माफियाओं की है, खालिस्तानियों के साथ मिलके। आज पंजाब में क्या हो रहा? पंजाब में आज आए दिन हत्याएं हो रही हैं, मर्डर हो रहे हैं। क्यों हो रहे हैं? क्योंकि ये लोग मिले हुए हैं। इनको तो कुर्सी चाहिए, कैसी भी माध्यम से ले लो। एक बोतल के साथ एक बोतल फ्री कर दी। अरे ये तो वो निकम्मे लोग हैं। मैंने बात की है गुरुद्वारे के साथ और स्कूल के, के साथ टच करके मालचा मार्ग के अंदर ठेका खोल दिया। जब मैंने बात की तो कायर केजरीवाल कह रहा है कि वो तो जो है ना गुरुद्वारा ही जो है ना अनलीगल गुरुद्वारा है। तब मैंने हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया और माननीय हाई कोर्ट ने जो ना वो दारू के ठेके को, कन्याओं का स्कूल है, गुरुद्वारे के साथ ठेके को, तब जो ना हाई कोर्ट ने दखल देकर उन ठेकों को बंद कराया। इनके अंदर जो है, इनके अंदर किसी तरह की ये बेशरम लोग हैं। और मैं दिल्ली की जनता से कहना चाहता हूं और मैं इससे भी कहना चाहता हूं, हम जिस कोच के लिए आम आदमी पार्टी बनाई थी, अच्छा आदमी तो कोई बचा नहीं। 95% सारे कांग्रेस के रिजेक्ट माल जो डाकू थे एक नंबर के, वो सारे के सारे कांग्रेसी, ऊपर से नीचे तक गिनने लग जाओ। इन्होंने सांसद की टिकट के लेकर बस की टिकट तक ये घोटाला करते हैं, पैसे लेते हैं। तो तब जाके जो है ना ये भ्रष्टाचार का जो इनका जो पेट है इनके भर नहीं रहे हैं। और मैं एक और कहना चाह रहा हूँ, ये अगर इतने ईमानदार हैं तो तुरंत प्रभाव से मैं मांग करता हूँ आपके चैनल के माध्यम से मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन को बर्खास्त किया जाए, और तब तो इनकी देशभक्ति और ईमानदारी की बात आएगी। क्यों नहीं है इनके पास? क्यों नहीं है कोई मुख्यमंत्री के पास पोर्टफोलियो क्यों नहीं है?
क्या कहेंगे? तो यही जो वजह रही कमांडो साहब, यही वजह रही कि आप आम आदमी पार्टी से दूर हो गए।
बिल्कुल, अरे इनसे भ्रष्टाचारी, मैं देशभक्त आदमी, हिंदुस्तान के अंदर कारगिल की लड़ाई को लेके छब्बीस ग्यारह से लेके और दूसरे विदेशों में पता नहीं कितने मैंने ऑपरेशन किए ईमानदारी से। हमारे दादा परदादा आज़ादी की लड़ाई के अंदर शहीद हुए। ये कायर आदमी, ये तो पहले अन्ना हजारे को इन्होंने बरगलाया, उसको उसका वो करा, फिर कमांडो सुरेंद्र सिंह को ये लेके घूमते रहे और बर घुमाते रहे देश भर के अंदर कमांडो सुरेंद्र सिंह। और जब टिकट देने की बात आई तो इनको पैसे चाहिए, हैं, इनको पाँच करोड़ चाहिए, इनको दो करोड़ चाहिए। और ये एक गद्दार जो है देशद्रोही, इनके पास ना कर्नल सहरावत रुका ना कर्नल कोटियाल रुका। और यही नहीं है, जो पार्टी बनी तो जो पार्टी का जो हमने एक वो बनाया कि भाई हम ऐसा एक कानून बनाएंगे, वो, वो आदमी एक भी कोई तो आदमी रुके। कमांडो सुरेंद्र सिंह के अंदर आपको इतनी सी कमी तो निकाल के दिखाओ, चोरो। वो दारू के ठेके दिए, एक सौ सत्तर फोनों का इस्तेमाल हुआ है, पौने दो करोड़ रुपए के फोन जो है ना, इन्होंने सबूतों को नष्ट किया मनीष सिसोदिया ने। इन्होंने जिस फोन से एक बार बात कर ली उस फोन को उसी टाइम तोड़ा गया है। तो इनके सबूत मिटाने के लिए, और एक ही नहीं कहा इनको, इनके खिलाफ तो अनेकों निकलने, इनको जिंदगी भर जेल के अंदर चक्की पीसनी होगी इनको। और जेल से मैं माननीय मोदी और नरेंद्र भाई मोदी और जो है ना amit shah जी और तमाम लोगों से निवेदन करता हूँ, दिल्ली की जनता से निवेदन करता हूँ, इन चोरों को जो है ना इनका बहिष्कार करना चाहिए और इनको सामाजिक इनका इनको दुत्कारना चाहिए।
तो सुप्रीम कोर्ट ने तो याचिका खारिज कर दी है, क्या कहेंगे इस पे आप?
मैं माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले को और उसको सल्यूट करता हूं, सलाम करता हूं कि आज भी जो ना न्याय के लिए सुप्रीम कोर्ट जो ना अटल है और ऐसे भ्रष्टाचारियों को जेल में, और यही नहीं है बाकी और भी जाएंगे जल्दी, अरविंद केजरीवाल भी अंदर जाने वाले हैं और दो तीन आदमी और जाने वाले हैं इनके। इन्होंने कहीं, अरे ना इन्होंने यमुना साफ करी, ना इन्होंने बुजुर्गों को पेंशन दी, ना विधवाओं को पेंशन दी, ना विकलांगों को पेंशन दी। बस में इनका भ्रष्टाचार, इनका इन कहीं किसी चीज़ को, दारू का घोटाला इनका स्कूलों के अंदर बन रहे चालीस चालीस लाख रुपए का एक कमरा, वो भी गाटर पट्टी लगा के स्कूल को तोड़ देते हैं, कमरा बना देते हैं, क्योंकि उससे वो आ रहा है ना, उससे रिश्वत आ रही है। दो लाख रुपए के कमरे को चालीस लाख रुपए में कर रही है। और दोनों एक मास्टर नया अगर इन्होंने भर्ती किया हो, एक भी बच्चों के लिए कह रहा है, और एक भ्रष्टाचारी चाचा खड़ा होकर रहा है, बच्चों मैं तुम्हारा चाचा हूं। अरे भ्रष्टाचारी चाचा, अब तुमको, तुमको महात्मा गांधी याद आ रहा, कायरो तुमने दिल्ली और पंजाब के ऑफिसों से भी महात्मा गांधी की तस्वीर को हटा दिया। तुमसे बड़ा देशद्रोही कौन होगा? तुम तो महात्मा गांधी जी को नोटों से भी कह रहे थे कि इनको नोट से भी हटा दो बापू गांधी को। और जब तुम्हारे पिछवाड़े पर जब लग रही है भ्रष्टाचार की चोट और जो सीबीआई पकड़ रही है तो तुमको महात्मा गांधी जी याद आ रहे हैं, हैं? और तुम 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 तुमने बच्चों की नकल घेरने के लिए जाना था, नकल करवाने के लिए जाना था, तुम पेपर कर दो। अरे भ्रष्टाचारी चोर, तुम तो जेल में होने चाहिए हो।
लेकिन संजय संजय सिंह भी आरोप लगा रहे हैं लगातार कि फंसाया जा रहा है, हमारे ईमानदार उप मुख्यमंत्री को फंसाया जा रहा है।
संजय सिंह कौन से दूध के धोए हैं? पंजाब में पिटते पिटते बचे, भागे हैं उधर, गोवा में भागे हैं, अपने ठाठा झोला झंडी क्या था। इनकी सबकी प्रॉपर्टी की जांच होनी चाहिए। इनके बस की टिकट से लेकर पिक्चर हॉल की टिकट से लेकर कहीं के नहीं है, ये तो एक नंबर के दलाल इकट्ठे हो रहे हैं। इनकी सबकी जांच होगी, ये सारे जेल में जाएंगे ये।
दोस्तों ये कमांडो सुरेंद्र सिंह थे और एक ऐसे शख्स जिन्होंने दिल्ली कैंट में कैंट विधानसभा को एक नया एक नया आयाम तक उस कैंट विधानसभा को पहुंचाया था और भ्रष्टाचारी छोड़िए दूर दूर तक भागते थे जब कमांडो सुरेंद्र सिंह विधायक थे। और वो हर उस गरीब और मजलूम का काम होता था दिल्ली कैंट विधानसभा में जो आज तक किसी विधायक ने उस कैंट विधानसभा में करवा नहीं पाया था। लेकिन कुछ मजबूरियां और कुछ वजह आज कमांडो सुरेंद्र सिंह ने बताई हैं कि किस तरीके से वो आम आदमी पार्टी से दूर हुए। तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए justice tv India.